वेलकम तो यूरोन चैनल डेली स्टॉक तो इस वीडियो के अंदर हम यहाँ पर बात करने वाले हैं इंडियन टेरेन कंपनी के बारे में कंपनी क्या काम करती है, बिजनस सेग्मेंटेशन क्या है और सबसे इंपोर्टेंट की यहाँ पर इस कंपनी में निवेश किया जा सकता है नहीं तो उन सब चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं इसी वीडियो में तो यहाँ पर आप वीडियो का इन तक जरूर दीखिए और उसके साथ-साथ में अगर आपने अभी तक हमाई चैनल को इस डेली स्टॉक का आपने सब्स्राइब नहीं किया हो तो चैनल को एक इस तरह से वर्काउट हो रहे हैं अपर इंवेस्टिंग फाइनिसिंग इंटिविटी काफी तरह इंपॉर्टन होती है तो यहाँ पर जो वर्काउट हो रही है कंपनी का शेर प्राइज जो वेल्यूशन पर यहाँ पर डेड़ कर रहा है अकॉर्डिंग तो डेड़ से है वो किस तरह से जो है यहाँ पर मैं आते हुए देखने को मिल रहा है उसके ओपर भी हम यहाँ पर जो है फोकस करने वाले हैं अगर मैं आपर कंपनी के बारे बताओ तो कंपनी का यहाँ पर जो में जो कारूबार देखने को मिल रहा है वो यहाँ पर टोटल यह कंपनी इ रेटेट जो भी हो गया है shirts, trousers, shorts या फिर T-shirts लेटे कोई भी चीज हो गई तो उस सब चीजों के बारे में यह जो चीजों होती है वह यह company खुद manufacture करती है उनकी खुद की brand के नाम के साथ में इंडिया टेरेंट फैशन करके उसके अब जो यह company जो website है वो भी आप यहाँ पर विजिट कर सकते हो तो यहाँ पर mainly जो है यहाँ पर company के जो भी product segmentation है वो यहाँ पर casual wear के उपर ज्यादा focus है multi brand outlets भी जो है यहाँ पर company के पास almost जो है डाइसो से ज्यादा जो है new stores जो है चार साल में यहाँ पर company ने open किये हुए है e-commerce के ओपर भी जो है यहाँ पर company का गारोबार है और यहाँ पर एक अच्छा सा brand outlets as well as large format outlets होता है उसके तुरू जो है आपर में देखने को मिल रहा है company का यहाँ पर currently market cap है आपर 320 क्रूर का और यहाँ पर currently share trade कर रहा है 77.6 और high price भी आपर 82.4 का देखने को मिल रहा है आज यहाँ share 8.38% की तेज़ी के साथ में एक अच्छा से valuation पर आया है और 36.6 का low price देखने को मिल रहा है that is minus 1.47 percentage और यहाँ पर company का return on capital employer is also not great that is 3.38% का जो है देखने को मिल रहा है debt यहाँ पर 104 कडो का है तो यह जो चीज है वो definitely फोड़े बहुत जो है negative यहाँ पर हमें देखने मिलेगी बट यहाँ पर मैं आपको जिस्ते से बता कि company के यहाँ पर इतने सा company जो अच्छे चल्लाइस कर लेती है एक अच्छा सा जो है company का business overview होगा इस अच्छे से मैंने नहीं कर पाती है तो definitely यहाँ पर बहुत ही खरब जो इसका effect देखने को मिल सकता है just in the case कि यहाँ पर आपको पता हो नच्छे की company का market cap अभी पहुचा है 320 करोगा और यहाँ पर company क जो है margin अच्छे से acquire नहीं कर पा रही है अगर हम देखते हैं तो चाड़े 2 करोड के असपास जो है company ने गाटा भी किया हुआ है quarterly basis case आप से देख लेते हैं कि यहाँ पर जो पहले trend था अभी इसमें कुछ सूदार देखने को मिल रहा है या नहीं because that will be the biggest question या फिर टर्न रा 2022 के और यहाँ पर June और September 3 quarter के अगर में आपर revenue को add on करते हैं let's see कि आपर हमें जो है company कितना revenue जो है देखने को मिल चुका है 108 करोड उसके बाद 99 करोड अल्मूस और उसके बाद 155 करोड के जो है एक अच्छे जो revenue के number होते हैं वो यहाँ पर में देखने को मिले है तो 362 तो भी 462 करोड के जो हाई एस टेवर जो revenue है वो यहाँ पर हमें शू होते हुए देखने को मिल सकते हैं September के बात का अगर में आपर trend भी रहते हैं तो देख सकते हैं 97 से 100 हुए है यहाँ पर 68 से 91 हुए है तो यहाँ पर हम जो revenue के number ले रहे हैं वो यहाँ पर सबसे कम जो है minimum basis पर ले रहे हैं 460 करोड पीज मिनियम basis पर हो सकते हैं chances are there and highest basis पर I think 500 करोड के भी company जो numbers है वो यहाँ पर में जाते हुए देखने को मिल सकते हैं but यहाँ पर market इस share को company revenue के उपर mark नहीं देता मार्क देता है company के profitability के उपर तो पिछले 3 quarter के profit अगर हम देखते हैं तो 6.46 करोड रुपीज उसके बाद 2.86 करोड और उसके बाद यहाँ पर September के अंदर तो company ने बहुत अच्छा सा profit किया है 8.66 करोड का company ने यहाँ पर profit किया हुआ है तो 3 quarter को मिला कि अगर हम देखते हैं तो 7.5 करोड के एक तगड़े company ने यहाँ पर profit किया है so let's assume कि आपर अगले quarter में minimum अगर समद लीजे यहाँ पर 3 करोड के असपास भी अगर 3 से 3.5 करोड भी अगर company profits आ जाते हैं तो यहाँ पर 25.5 का असपास company का यहाँ पर profit देखने हो मिलेगा year on year basis के हिसाब से और यहाँ पर अगर हम current market जो यहाँ पर stock का PE देखने हो मिल रहा है that is on screen that is 16.9 का तो उसके आ यहाँ पर हमें market cap देखने हो मिल जाता है let's assume कि यहाँ पर company के जो profits है वो 25 करोड के जो है देखने हो मिलते है 25 करोड के आप से 16.9 का PE करते है तो भी यहाँ पर हमें जो है बहुत ही अच्छी जो numbers है तो यहाँ चार सो करोड के आसपा जो है company का share जो है वो जहाँ सकता है possibilities are there now let's just calculate the profit once again I think there was some error and this is what it is तो यहाँ पर हम 3 करोड के भी हम देखते है तो यहाँ पर 20.5 यह फिन maximum 21 करोड के profit के साथ में 16.9 का गर हम देखते है साढ़े 300 करोड के जो है company का market cap वो current valuation के साब से देखने हो मिल जाड़ीज यहाँ से भी 10% के chances are there still तो यहाँ पर हम company के promote holding देखत है 29.12% की holding यहाँ पर में जो देखने हो मिल रही है FIA का interest 6.86% यहाँ पर जो हो चुका है और DIA का investment यहाँ पर निल हो चुका है तो कि पहले काफी अच्छी का सी company का investment था वो हट चुका है public holding यहाँ पर 64% majority में देखने हो मिल रहा है और उसमें से भी यहाँ पर बड़ी पार पाटिका मिला कि almost 14% का investment है so mostly यहाँ पर पब्ली के पास ही यह शेर पड़ा हुआ है तो उसमें इसके आप से देखते हैं promoter के पास जाधा holding होनी चाहिए थी वह जो है बहुत positive outlook जो है बदाता है जो कि यहाँ पर हमें अभी के हिसाब से तो देखने को नहीं मिल रही है cash from operating activity यहाँ पर 22 करोगा जो एक अच्छा सा जो है यहाँ पर रेलेजिशन देखने हो मिला है kind of a positive thing और cash from investing activity के अंदर यहाँ पर company ने investments 18 क्रोड के परचेस किये हुए है so यह चीज़ है वो काफी अच्छी और financing activity के अंदर minus 13 क्रोड उपीस interest paid जो है यहाँ पर company ने 18 क्रोड के पे यहाँ पर आपने निवेश करना है या नहीं करना है तो यहाँ पर बता हूं तो यहाँ पर definitely company return on हो रहा है risk basis के हम देखते है तो risk थोड़ावाद यहाँ पर जहाँ जहादा देखके हूं मिल रहा है as compared because company market के काफी तरका में वाल्टिल्टी अगर आपर handle कर सकते हो then we can think about taking an investment decision for this shop pick of this Indian Terran fashion limited so hope करता हूं कि यहाँ पर आपको इस company आपने किया वह यहाँ पर आपको अच्छीत बता जल गया होगा वीडियो च्छा लगा हो तो वीडियो को like share and subscribe करना ना भूलेगा thank you